लाइब नियूज खबर तो पक्की है नमस्ते साथियो जैहिंद अभी आपको हम बता दे कि सप्लिमेंटी रिजल्ट के मांग को लेकर जो टी यारी टू की सप्लिमेंटी रिजल्ट थी उसके मांग को लेकर आप सबको हमने बताया था कल के वीडियो में कि बैठक जो हो गई तीन तारिक वियाने तीन मार्च दोहजार चोविस संडे के दिन मैठक होने वाली थी प्रन्तो अब सबको पता है हम संजोग से यह ऐसा गलती हो गया कि मुझे यह बिल्कुल अभास नहीं था क्योंकि तीन तारिक को पटना के गांधी मदान में एक बहुत बड़े रैली के आ नहीं था कि तीन तारिक के दिन बैठक होने वाली थी जिसको अब टाला गया है तो आप सब को बता दे कि सुप्लिमेंटी रिजल्ट के मांग जो हमारी थी जिसको लेकर सिछा विभागने सुची भेजी थी 14,700 पदो पर यह सिर्क मल्टीपल रिजल्ट के बात है सत्यों आ कि सप्लिमेंटी रिजल्ट देंगे यह TRE1 की बात है मल्टीपल रिजल्ट ड्रॉप आउट स्टुडेंट और फर्जी वारे यह तीनों का डाटा जो है वो बताये थे और 4700 सुच्छा विभाग जो सुची भेजी थी TRE1 में मात्र 2773 लोगा रिजल्ट आया था तो सिच्छा विभाग और BPSC न जो चीजे की है अब आपके सामने है कहनी की जरूवत नहीं कि क्या क्या हुआ है और ACS सिच्छा विभाग क्या परमुक सचिरूर केके पाठक भी अब सेंट्रल डेप्रिशन में आने केंद्री पर तिन्युक्ति पर जा रहा है इसकी भी च सिच्छी जो है वारल हो रही है तो कौन कहां जाएगा क्या करेगा इस बात पर अब हम लोग को नहीं रहना है कितना जरूर है कि सिच्छा विभाग में जो हो रहा था और जिस तरह की चीजे तुगलकी फरमान जाड़ी की जा रही थी केके पाठक द्वारा अब केके पाठ मुकमंत्री जी की जो सवासे जो क्रिडिट मिला कि सिच्छत बहाली हुई तीन महीने में दो लाग स्चुक्र के बहाली का क्रिडिट कौन लेगा इसका सारा स्रेह तो केके पाठक को जा रहा था और केके पाठक की तुगलकी फरमान की आप वकालत कर रहे थे कभी धूप मे हाथ सेखने पर करवाई कभी पांच मिनट लिट अभी स्कूल की टाइमिंग को लेकर जो भी बात था और मुख मंत्री जी ने विधान सवाग के सदन के पटल पर जो अस्पत्रुप से कहा कि एक थोड़ा टाइमिंग जो है और दस बज़े से पहले आना है दस बज़े से स्कूल सुरू हो गए इसको लेकर भी बात था मुख मंत्री जी के बातों कही आभिलना हुई ता आप समझ लिजे कोई अधिकारी किसना पावर्फुल हो सकता है यहां तक कि सिक्षा मंत्री की बात को तो खेड छोड़िये जब राज़त कोटे की मंत्री पुफेसर चल सेखर की बात को अभिलना हुआ पुफेसर चल सेखर तो कुछ थे ही नहीं उनके सामने मुझे ऐसा लगा कि ऐसे अधिकारियों की मिली भगत और ऐसे अधिकारियों की कारणामे से तिक्षा मंत्री को हटाया जाए गया और फिर वो द्वारा अस्थापित हुए मुझे लगता है कि ऐसे संकी अपसर को जो हो सके इमांदार हों हो सके कर्तविनिस्ट हों यह मतलब नहीं कि आपको किसी ने लाइसेस दे दिया है कि आप तीछकों के साथ गाली गोलोज करें अब अध्रिभासा कटी का टिपनिंग करें क्या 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 उनक्या सदन के पडल पर दोनों हो सकता पक्षो यह भी पक्षो तमाम नेता जो हैं तमाम विदायक किस बात की पुष्टी कर रहे थे कि के के पाठक इस पद पर नहीं रह सकते हैं के के पाठक सिक्षा विवाक्या पर मुक्सची भाई इमांदार है यह अलग बात है लेकिन उनके रहते हुए भी तो हम लोग तो काफिया रोप लगा रहा है पहले से कह रहे हैं कि TRE1 से लेकर TRE2 तक ज पैसे लेकर निफ्ट किये गए तो आप अगर आपने हटाया लोगों को करवाई भी आप कर रहे हैं तो उसके जगह पर पुरक पर नाम जारी होने चाहिए तो पुरक पर नाम जारी नहीं हुआ TRE1 से लेकर TRE2 तक लगाता है डिमांड कर रहे ते आप सब को पता है कि TRE1 में सब लोगों को आपने मौका दिया STT एपियरिंग, CTT एपियरिंग, DLAड एपियरिंग, BAड एपियरिंग, नियोजी स्रिक्षा, स्रेस केंडिडेट सभी लोग बहा लोग है और अभी जो बात कर रहे तो उससे, जब आप सता में नहीं थे, आज भी हर के उप मुखी मंत्री है, तो आप अपने बात उससे पलटी मार गया, सप्लिमेंटी रिजल्ट पर आपको चुप्पी साथ गया, दस मर्स के उम्र छूट नहीं मिली, उस पर चुप्पी साथ मार्क बैठे है, तो इन लोगों का इस प्रकार के चीज़े है कि आप भरोसा करने के विश्वास के लाइक नहीं है, तो सारी चीजों पर आपको हम बता दे कि सप्लिमेंटी रिजल्ट को लेकर 6 मार्च को एक बैठक बुला रहा है, बैठक गांधी मैदान में ही होगा गांधी मूर्थी के पास और जो चीज़े आप सामने होगी, उसके बिल्कुल आप आमने सामने की बाते होगी, इसे कोर्ट जाने के तयारी में सभी अविहरती रहें, जितने में सिच्छा के विहरती हैं, जो 14,700 पदों पर जिनका एक नमबर दो, नमबर पाच नमबर हम मार्च को बैरियर नहीं है, यह सारे लोग अपना डॉकिमेंट लेकर 6 मार्च के दिन आएंगे, और आगे कि जो रनीती होगी, किस प्रकार से क्या होगा नहीं होगा, हम दो सब लोग मिल बैट कर बात करेंगे, लिए इतना जरूर है, यह जो पूरक पर नाम जारी नहीं हुए, उसके लिए इंडिये स प्रस्टी के कटोटी की गए, उसको लेकर विवाद था, कभी बोडाग बोरी बेशने को लेकर विवाद है, तो केके पाठक इन ही सार विवादों को लेकर उलजह रहते हैं, सिछा विवाद उलजह रहता है, और जो मुख्य बिंदू है, जिस पर काम करना चाहिए, सप्ले से मिला कर, तो BPSC से भी हाठ प्रस्टी कई लोग का कहना है, मेरा ऐसा मनना है कि जो लोग पठन पाठन में अगर सलग रहे हैं, अगर पढ़ रहे हैं, तो उनके लिए परिच्छा कोई बहुत बड़ा चीज नहीं है, लेकिन जो लोग 15 साल, 20 साल, 25 साल से पढ़ा रहे हैं और एक आएक 125 के बच्चों को पढ़ाते हैं, उनके परिच्छा BPSC ले रहे हैं, और BPSC के परिच्छा के बटर्न पर ले रहे हैं, तो सारी चीज़ें बिल्कुल है कि सरकार जो कहती है, वो कर नहीं रही है, जो करना चाहिए उस पर पीछी हाट रही है, इसलिए हम लोग सिच्चक अभेरतियों के साथ और सारे मुद्दों को लेकर हम 6 मार्च 2024 को बटक बिलाड़ हैं, सभी सिच्चक अभेरतियों को सप्लिमेंटरी रिजल्ट के मांग को लेकर उस बटक बिलाना है, तो ठीक है, धन्यवाज, जैहिंद, जैभारत